इसAcc पूरे सीन बना इसाइसी को यहाँ पर पिंए मको यहां पर आपको एललोबरेट किया पूरी तरीके सा इसका सीन वाटस वाटसब में दाली और वाटसब नीचे कमेणट पर सो दोस्तों यह कैसा लगा है उडिटों कंप्लीट ली बताया जहां मैंने यहां पर डेय पुरको दान देना यह माइक निकाल के बताया इसकी आपको यह जाता है और यह डाटा सिट्ट भी आपको दी और यह डाटा सीड आपको फिर से करो फ्री में हमारे से डाटा लो और हमारे गुरुप से जुरी रहा हूं इन फ्यूचर लोग अब यह मत बोलना कि यह ले आउट कहीं से कॉपी किया है क्योंकि मुझे नहीं लगता है हिंदोस्तान में अभी तक किसी ने इसका ले-आउट बनाया है यूटू की स्ट्रीम है पहली बर आप देखहे हैं में इसनहीं की कंता विक लोग इसको साउंट इसी ने चाहित निमिए जागा देंगे आप यहां यहां पर क्लॉक और की जो फ्रक्रेंसे है वह अमकोले के दों यहाँ पर इस तो हुआइए इस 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 को भी लगा देते हैं जली से तो चलिए इस आइसी को भी लगा देता हूं बिना देल की यह हुए देखिए और इस आइसी का कोई बैपास नहीं है कोई जंपर नहीं है इसको आपको लगानी पड़ेगा और या इसी टूड़ गई या फिर गुंग गई तो आपको दूसरे सेक्ट से निकालेगा लगाना पड़ेगा यह देख सकते हैं आप क्लॉक के पल्स मिल रहे है ठीक है मैं टेकल करूँगा यह देखिए यह देखिए अब डाटा की लाइन देखूँगा तो देखिए यह दाटा की लाइन है यह दाटा की लाइन है कडाटा का पूरा से देखिए डीजिकल मैइक है प्रॉब्लम यह हो रही है दोस्तों लोग माइक बदल दे रहे हैं तो यह हैंग ओन लोग पे चलेता माइक की करण ठीक के प्रॉब्लम यह ओर ही है माइक खराब हो जाने के का प्रॉब्लम फिल पर है कि अगर माइख खराब है भी है तो मैं करूँ क्या माइख को निकालो कुई कि बिना माइख निकले तो चेक नहीं हो सकता ना तो मैं आपको को सलूसन दूंगा और कुछ टुक्के भी जिसको हम बोलते हैं जुका अब यह डिजिटल है कि किस्टल है क्योंकि पांच पिन का है अब आप खरीक्टे तो ले आए अब आप लगाएंगे और यह डिजिटल में आपने किस्टल लगाया तो क्या होगा तो यह माइक की वज़ माइक को तार रहे हैं या माइक को चेंज कर रहे हैं उसके बाद फिर कर रहे हैं या कुछ लोग पहले कर लेते हैं फिर नहीं होता है फिर माइक पर काम करते हैं तो यह प्रॉब्लम क्या है और क्यों फेस करनी पर रही है तो इसका सलूसन भी मैं सिर्फ थियोरिकल नहीं ब लेते हैं चे दिन चे गंटे की ठ्योरी और चे घंटे की प्रेटिकल तो यह हम देंगे और अगर विश्वास नहीं है तो फेस्बूंग में जाओ अफ लाल तो भी करेंट लाइट देखो तो आपको बोट का लालच यह किसी चीज का लालच नहीं दोंगा सीखाने का लालच कि दूसी चीज फ्री बोर्नियो मिलेगा फ्री प्रेद्मा फिक्स मिलेगा फ्री यूएफाई मिलेगा फ्री यूम्ट मिलेगा अन्लॉक टूल मिलेगा संसन का डबल टेकर बोर्ट भी मिलेगा आपको फिरी और ट्रेसिंग बोर्ट फिरी मिलेगा हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद के जिद है मेरा फिटूर जिद है मेरा गुरूर जिद है मेरी जुर। जिद है मैं यूड़ी फैमिली फैजुक के प्यारे लोगों कैसे हैं सभी लोग अगर आप अगर अब इसे डेलिकॉम को लाइव नहीं जानते हैं तो यारे काम करो एक फैजुक है उसमें सरच करो एक लिकॉम और फैज एक आएगा पेज जिसमें एक लाग के उपर फॉल्वर्वे इदी और आगे पूरे इंडिया में यह गर हम पर बता यह तो इतने इतने बाई आपने स्ट्वरेंट कैसे बेटहूं सब्सक्राइब करें कि आपको भी जब भटे हुए आपको भी किसी ना किसी ने आपके हाथ पर खीचे उनगे तब आपको भी लगाओ गया यह ऐसा क्यों कागा मेरे साथ तो उंगली की जिबें नहीं उठा सकते हैं बट हर एक के वर में भूल भी तो नहीं सकते ना ना ही सब्सक्राइब करें जिन्दिकी में से बंधिर आलाती है पॉजिक्टिविनेस हमने पाच हजार के ओपर हमने पढ़ा है कितने अब हमें यह नहीं पता है ऑन दर रिकॉर्ड फाइव यह से चाउजन बट अहांस तक उसमें लोग चार साल पुराने दो साल पुराने एक गो केज जिनको हमने यहां से भगाया द्यूटू इल्लीगल चीजे पकटते हुए उन लोगों के दिखाता सार आपके इंस्यूट वेसा है यह मुझे लेना पढ़ रहा है यह मैसेज मुझे देना पढ़ रहा है हमारे को जजमत करो किसी वीडियो से तो कि यह सा टेलिकम किसी अगवाल आज आपको बताएगा जैसे कि आपने देखा था और आपको बताया था इससे पिछले वीडियो में कि हमने स्टार्ट कि एक जियो की सीरीज और पिछली वार मेरे हाद में था जियो 220 B जिसमें मैंने आपको क्लियर किया था BSI का पूरा एक लाइन जो सर्किट के बिदाउर सर्किट डाइग्राम और उसमें मैंने आपको डाटा सीट प्रवाइड की थी बी पीम की 8909 जिसमें मैंने जो डाटा सीट जो प्रवाइड कराई थी अगर आप लोगों को नहीं मिली है यहां दिखाए तो आपको यह रेकिए यह डाटा सीट मैंने आपको प्र वाटसअप की उसको एड करो आपके सलूशन भी देंगे आपको डाटा भी देंगे और आपकी सुनेंगे भी सब कुछ करेंगा इसार टेलिकॉम ठीक है तो बाई मेरे आज मैं वीडियो बनाना जीयो पर मुझे किसी ने कहा था कि अगर ऊपर उठना है तो जीयो का हाथ दिखाएंग करने वाला टेकनिशन नहीं हूं मैं आम तो पे एंडरोइट के मूबास्यों में काम करता हूं और मैं उर्णी को डेगनॉस करना पसंद करता हूं पर जीयो इसलिए क्यों कि लोग जीयो लोग भी डियो पे काम कर रहे पे हम के लिए भी हमें वीडियो बनाना पड़ेगा तो सीरीज जीओ की है दोस्तों इस फोन में एक फॉल्ट आता है हैंग ओन लोगो और यह है जीओ सब्सक्राइब कर दिखाएंगे तो इसको बहुत अच्छे सा डाइग्नॉस किया है इमें सी भी आप देखर हुई है पावर भी उत्रा हुआ है एक ईसी है मिस्टिरियस जिसको बारे में हम पूरा बताइंगे वोल्टेस के साथ मुल्टेस के साथ यहां दिखाएं लट सांक तो बात होती है जीओ 320 तो फोल्ट आता है थे समने कार्णों से हो सकता है इसमेंués होरा है नाटॉप भी हैंगन लोगों आता है और नयटरूक में इसमें ट्रामसी इसीवर बज़ज़ से अब वो क्यूं आता है तीनों का काड़न का जवाब देखना है और पटिकली थेोरिकल b b मैं सिर्थ योरिकल नहीं बताने वाला कि इसे टेलयों कभी भी थियोरी कल पर नहीं विस्वास करता है इसलिए वो 6 गंटे अगर थियोरी की जो कि इंडिया में कोई नहीं दे सकता 6 गंटे लगाता थियोरी लोगों के 6 गंटे में पूरा सलेवस कटम कर देते हैं हम 6 गंटे में आपको यहाँ पर प्रिज्टेटिकल वीडियो लंबा जोगा पिछले वीडियो जैसा क्योंकि बताके क्या करूंगा पाउट में पाच मिट का देस मिट का वीडियो फिलाल अभी मुझे निलता की बनेगा क्या कि आगर मुझे बहुत डिटेलिंग मथाना किलास वाली फिलने हिए तो अराम से देखि और उसको समझे लेकर नोट बनाई एकने मैसेज कि आपके वीडियो लेखा और उसमें कॉपी नहीं है और मेरे भाई क्या देखा तुम किसी का नाम पढ़क है तुम किसी का सर्नीम जानके क्या उस पूरे बंदे को जान लोगे तोरा अगर दिमाग से पूरे वीडियो देखते ना अगर की अगरा दीडियो टालता है तो और लोगों के पास कुछ भी नहीं है दिखाने के लिए और वो महिने महिने के एक विडियो टालते हैं क्योंकि उनके बाद में डाटा नहीं है वो स्टूडת को हाइड कर रहे हैं क्या सही है क्या गलत है वो पूरा ट्रांस जो ट्रांसप्रेंसी होनी चाहिए ना वो पूरी खता में उनकी यहां आप डेली चार बार लाइप देख सकते हैं हमको Facebook में और क्या बात करते हो यहां पर कॉपी किताब का जितना नोट्स हम करवाते ना उतनी तो उन्होंने जीव करवाते हैं तो यहां मैं अच्छा नहीं लगता है बट क्यूंकि मैं बहुत मोटीवेट बंदा हूं और बहुत मोटीवेट परसन हूं और मैं अपने इस्टुएंट को भी बोलता हूं कि जो भी आपके उपर कीचर उचलना चाहिए बीसक आप आगे बरते चलो क्योंकि की यह मैं चैसे जून कीचे मैंच की वज़े से भी आसकता है आपका साट वेर की वज़े की बज्यक्री वज़े से आ सकता है किस्की क्या वज़े है या मैं को를 तो सitt d it by कर रहे हैं या इनैंग पर लेते हैं तो यह प्राप्लम क्या मxicर्नेस करना रही है तो इसका solution भी में दूँगा और बहुत सारी बाते करूंगा कि इसमें मैं सब कुछ बताने वालों जैसे में मैं मैं बोला मुल्टी मीटर से वुल्टेज जी आर्ड नॉर्मल जी आर्ड फॉर्ट जी आर्ड या डी एसो से आपकी डाटा क्लॉक की लाइन सबसे बहले मैं बत होता है और डिजिटल माइक होता है किस्टल माइक बिसी के लिए आप जैसे इसमें पाच पिन का डिजिटल माइक लगा हुआ है इस तरह का फाइप पिन आप देच सकते हैं और इसमें यह किस्टल माइक होता है यहां पर फाइपिन का सो किस्टल मार्क और डिजिटल मार्क में मिलते हैं पर लोग कंफूज होते हैं लोग पाच पिन का माइक बोलकर दुकानों से माइक पर्चस कर लेते हैं और वो इस बोड में लगा कर अपने फॉन को हैंग ओं लोगों पर ले आते हैं तो रीजन क्या होता है क्यों क्योंकि यह डिजिटल है और यह आउपूट हैं मैं बनाकर देता है और यह आउपूट आपको और वनाकर देता है इसके बाद उसकी जो कि जो आई सी ऑउडियो और ऑटो DR पो लेंगे जो हमारा ये आउपूट की लाइन है जो हमें डिजिटल बनाता है यह जो जाता है security जाता है और digitally जब भी आप कमांड देते हैं यह लुटा देते तो इसके सारे उपनाया अग्राइच्छ ऑ मैं में इसके लिए मैं अलग कोई क्लास लोगा या फिर मैं इस इसको इसको डाटा हमारि और इसको नी में एक यहां पर कोई भी उत्य होता दान देना अगर मैं माई की बात करूं माई की टेस्टिंग करूं तो मुझे यहां पर कुई भी Grounds नहीं मिलना चाएगा और तो ही यह डिडीटल माइक माना जाएगा अगर यह Ground है और इसके साथ इसके साथ यह दोनों ही Ground आ रहे हैं तो एक लाइन इसका VDD और एक लाइन इसका implants ए को अगाAndaker E है यहां पर मैं भीब मूट पर रख रहा हूं यहां पर दिखाईए देखें मैं सियारूं अल्टीमेटर यूज करता हूं 40 मेगा हट्स का है बजर मूट पर रखा हुआ है देखें यह हमारा इदा दिखाईए यह हमारा जीयो का 320 है और यहां पर ऊपर दिखाईए और तुरह पाच प्रिम के माइक को आप को थोड़ा नोटिस किजेगा मैं पूल हए क्पिलाल यह नहीं चेक करने है। यहां चेक करेंगे तो select वाली Lane आपको Ground मिले है। तो यहां पर digital mic है या crystal है अगर माल लो इधा दिखाएए अगर मुझे यहां और यहां दोनों पर ground मिलता इसके साथ तो यह crystal mic लगा हुआ है अगर मुझे यहां पर और यहां पर कहीं पर भी ground इन चारों में कहीं पर भी ground नहीं मिले तो इसका मरलेवियो समझो कि इसमें digital mic अब देखिए किस तरह का डिजिटल माइक दिखाता हूं देखिए बीब मोड पर रखा देखिए उपर दिखाईए देखिए बीब मोड पर है आप साउंड सुन रहे होंगे और अब आप यहां पर देखिएगा यह लाइन तो ग्राउंड है और इस लाइन के साथ हम यह ग्राउंड आ रही है देखिए ना यह ग्राउंड है देखिए यह ग्राउंड हो गई ये ग्राउंड नहीं है ये यहाँ पे ग्राउंड आ रहा है तो मैं ने बूला बोड में चेक कर inherently तो एक ग्राउंड आएगा वतीन पर ग्राउंड नहीं आएगा तो भी आप बोल सकते हैं कि ये डिजिटल है और ये में करेंगे दोनों पर ग्राउंड आता है यहां पर दिखाता हूं यह देखिए यह एक और सैट है 220 यहां पर यह देखिए उबर दिखाईए यह देखिए अलागे पाच पिन का नहीं है फिर भी दिखाने के लिए यह दोनों पर भी आप देखो चार पिन है दोनों पर भी पा रहा है तो इसका मदलब है यह किस्टल माइक है और अगर बोडी में पीसीवी में की बात करूंगा अगर पीसीवी में एक पर भी पा रहा है दान देना य देखो और बागी तिन पर नहीं आ रहा तो इसका मदलब है ये एक दिजीटल माइक है पड़ा माईक को भी टेस्ट करना है क्यों कि डिजीटल और किस्टल कैसे करेंगे तो ये माईक दिखाना चाहरा हूं देखें जैसे ये माईक है अब ये digital है कि किस्टल है क्यों कि 5 तो आप देखाना चाहूंगा थोड़ा सा साइड पहले ऊपर दिखाईए तो आप देख सकते हैं यहां पर यह डिजिटल माइक का आप डाइग्राम देख रहे हैं जिसमें एक लाइन वी डी एक लॉक एक डाटा और एक लन आल जिसको हम स्लैट बोलते हैं जो कि ग्राउंड की लाइन है पर माइक में वह ग्राउंड नहीं होता यह लगने के बाद बनती है स्लाइट की लाइन है सो अब मैं यहां पर दिखाना चाहूंगा देखिए तो मैं आयोग कि आपको समझ में तो आ गया होगा कि अगर यह माइक डिजिटल है तो यहां पर कोई भी बीप नही तो देखें यह तो यह जो डायमेटर है यह तो आपका यह जो सर्कल बोलो अभी फिलाल तो यह तो बीप देखा है तो देखो ना यहां बीप ना यहां बीप ना यहां बीप ना यहां बीप ठीक है और देखो अब इसको मैं चेक कर रहा हूं एधा दिखाए कोई कॉई reading नहीं आभ मैं इसे पसर कूल टेस्टिक गरूंगार मैं मैं न defend will प्रक्राइब को यहां रखना हूं अभ देखे यहां दिखाया यहां और यहां तो हम इसको डाल मूट पर करेंगे मैक को चेक करने लिए इसलाल मैक को आपको अब बड़ करिए कि अब यहां भी दिखाइए तो इसका मतलब है कि यह कि जो माइक है completely okay है लगाने लाइक है और एक digital माइक है यह वब की पहली बाद तो आपको यह समझ में आगे हाँ सवाज आया Wang अगर दोनों पर पैड पर आपस में बज़ रहे है तो इस तो प्रॉब्लम यह हो रही है दोस्तो लोग माइक बदल दे रहे हैं तो यह हैं लोग पर चल लेता माइक की कारण है ठीक है प्रॉब्ल्म यह ओ रही है माइक काड़ा कर्स करांए हैं हो भी है लोगों को पते जिससा हो नहीं है तो अब मैं को निकाल वहोग बीना मैंने के लो दोस्तों यहां इसको स्किन्ट ली सकते हैं यह बोडी के जी आरहे और यहां पर यहां पर एक क्लॉक्रिण लगा हुआ है यह यहां पर आप यहां पर नोटेश करो कि माई की सप्लाइई बीसिकली इस बोडी में यह रहेकं कि इसके कॉंपडेंट अगर मैं यहां देखा हूं कि किसी कस्टमर का मुबाइल है यह सिर्फ समझाने के तौर पे लिया था तो देखिए यहां पर अगर मैं बात करूंगा यहां देखाए तो बेसिकली यह लाइन ग्राउंड है इस लाइन को हम डाटा बूल सकते हैं एक तर बूलेंगे को आईसी यह सेंड करेगा कि यह लाइन इसका वीडीडी है वीडीडी मतलब इसको आने वाले वुल्टेज है और यह लाइन इसकी क्लॉक्सिक्नल है क्योंकि जैसे डिजीटल है अब अगर आपने जानते होगे डिजीटल डाटा के साथ में एक लाइन और अब अधे जाल काहा दे जाल करना है तो दोस्तों बार इसको कि नाइस के हैμαι Lakes कलए यह लें किलंगे कर सुथा लाइव वीडीने कौर आनेodka करी यह हैं सबसे पहला आपको बताने से में आपको बताना चाहता हूं अश्था ऐसे का वीडी डी दिशित ब्यात्रिडीकली इसक में तो होता है कि यहां पर रेसिंग बताना चाहता हूं आपका व्डुड़ीडी है तो दोस्तों यहां पर यह जो आपका सीसी क्या होता है वी सीसी क्यों से और आप जांते है कि हुआ हुआ है एम चूरी में में और बत्रूश आता है आपका पावर हमें पावर से ऑल 5 क्लायटर वे हैं और यह वोल्टेसे जां By लगाने पड़िए भी मिल जाता है अब चार्जर भी लगाओगे तो भी यह आ जाएगा फोन ओन करने के ज़रुवत भी नहीं है और ओन करोगे तो भी यह continuous बना रहेगा continuous मतलब यहाँ पर आपको 1.8 voltage continuous देखने को मिलेंगे तो यहाँ पर वोल्टेज को तो continuous डाला गया है वी डी डी अगर यह वोल्टेज किसी प्रकार से टैपसिटर से सौट हो जाते हैं यहाँ पर तो क्या होगा सैट क्योंकि कॉलकम का है तो आटो पोड बना देगा क्यों जाना देगा क्योंकि णिउम्सी को यह बंटैज जाना बंद हो जाए गएगा आप तो मैं आपको भी, दिखाता हूं जाता है कि नहीं जाता है सबसे पहले यहाँ से ब्रकाटा हूं मैं जाता हकतना का तो आप देखिए यह वाली जो line है यह वाली line आपकी जा रही है इस capacitor में यह आपका VDD मान लेते हैं यहाँपर और हम वीव मोट पर रखेंगे यह देखें इस capacitor में और यहाँ पे coil लगी हुए है अगर यह coil भी open हो जाएगा तो phone तो on रहेगा बट माइक काम करना बंद कर देगा क्योंकि इसको 1.8 वोल्टेज मिलना बंद हो जाएंगे तो यह कोईल लगी हुरी है इस कोईल को आप जंपर मार सकते हैं क्योंकि यह B-coil है और अगर ही colorful होती तो फिर मैं बोलता कि इसको जंपर मतमारी है इसको अब लगाईए पापस तो और और फिरान अक्सर यह पावर हीसी से आता और यह दान दो अक्सर यह पावर हीसे से आता है कि पवेंटेज बनाती है बर इह आ रहा है फ्रेश्चोंत और मृजिस्टर लगा हुए है यह ज делать न justification को एकक पिलफ प्लफ और ursटिस्टर सबसंत जांता है कि यह लोगर अज यह वाला पॉइंट हो गया यह वाले पॉइंट पर रखा हुआ है तो कि दोस्तों अभी मेरी टीवी पर लेखने के आदर इतनी बन रही है तो वह क्यों बन रही है मुहमद सर अप्ग्रेट करो तो रहा है क्या है हमारी दोनों क्लास जो है जिसमें जो ब्लेक बोर्ड होता है ना तो हमारे पास अभी ब्लेक बोर्ड ना वाइड बोर्ड है हमारे पास है डिजिटल बोर्ड सर और हमारी आदत बन गई हम सब टीवी पर लिखने आदत बन गई तो यह नारमल टीवी अम इस पर लिख रहे हैं और यह जगहा देख लो दोस्तों यह आपको खाली दिख ना यह खाली दिख रहे हैं इसके लिए आपके लिए सर्प्राइज है मैं अभी बताना नहीं चाहूंगा जैड़ेस मलिक को ओके तो एक एड़वांस में तो देखो यह सप्लाई आपकी कनेट हो रही है बेसिकली इमेम सी से तो आगर आप सबको पता है नहीं पता है तो मैं बता देता हूं कि यहां पर भी शिक्स एक दो तीन चार पांच छे यह देखो यहां से यहां पर भी पाएगी आगे और यह जो है पुलप रेजिस्टर लगा हुआ है वेल्गु कितने हैं यहां पर देख 3K का वैए रेजिस्टर लगा हुआ है यहां दिखाई उपर कि यहां पर मतलब लगवख हम इसको 10k का पुरफ रेजिस्टर लगा होता है जो कि कमांड में लगा ही होता है यहां पर नाइम पूल्ट भी बता रहा है लूद लेंस की वजह से बता सकता है और इसका यह वाला यहां से बात करेंगे तो यह हमारा का वी सीची है तो अगर यह लाइन किसी प्रकार से सौट होती है तो सीधा आपको अव्यस है सब्सक्राइब को अगर मारने वहाइब को सब्सक्राइब और दिजिटल में आप लगाएंगे भी ना तो यहां नहीं है सबसक् buen hr अब बात करते हैं data clok की तो पहले मैं data Clos investments को यहां बताना चाहूंगा हमने चेक किया माइक के अक्रोडिंग यहां दिखाईए यह देखिए जो हमने सीड बनाई है इसका डाटा सीड बनाई है उसके हैसाप से यहां पर यह देखिए माइक आ रहा है यह देखिए माइक माइक माईक रोक्टू नेगेटब माइक वन एक इचा थे मॉन इन माईक ट्री इन और माइक बाइस यह लाइन आ रही है माइक की और यह लाइन आपको यहां पर देखने को मिलेगी यहां पर 10 नमबर यहां पर देख सकते हैं जो कि हमने देखा कि आई सी से तो कनेक्टी नहीं हो रही है तो इसका मतलब कहीं हो जा रही है इसको एस्जांपल की तोरके सम्झाऊंगा जैसे मालोग PMI PMI में क्या होता है जैसे PMI 8952 कोलकम के सेटों में यह जहां MSN के सीप्यू लगे होते हैं वहां पर यह PMI 8952 में क्या करते हैं कि यह लाइज सीच के अदर डाल देते हैं और ग्राफिस सीच के अदर डाल देते हैं ठीक है बट यही चीज अगर इसमें SM या SDMC 2 लग जाता है और जहां पर यह PMI 8952 अगर आई इनके बीवो के सेटों में आती है तो इसमें क्या करते हैं यह उसमें से लाइट निकाल देते हैं और एक अलग ड्राइवर डाल देते हैं लाइट का फिर माइक काम कर रहा है तो दूस्तों मैं बताना चाहूंगा माइक क इसको हम समझेंगे और यही समझने क्लिए हमें सब में पूरी आइसी लगाईगे और देखेंगे कि क्या है अगर यह रिंगर भी है जैसे बहुत से लोग इसको बजार आइसी बता रहे हैं साउंड आइसी तो साउंड अगर यह थो भाई यह निकल जाने से साउंड बज़ नहीं है और साउंड है तो फिर आपके यह साउंड लगा उए है जैसे आपका रिंगल लगा हुँआ है Seems इसके ट्रेक यहां आने चाहिए और अकर यह साउंड रिसी है तो हो सकता है कि यह जो पीछें रिसीवर है इसके ट्रेक के यहां रहे हैं तो यह यहां पर ले आउट बनाया हुआ है तो रहें जोम करके स्क्रीन शोट ले लो अब यह मत बोलना कि यह ले आउट कहीं से कॉपी किया है क्योंकि मुझे नहीं लगता है हिंदोस्तान में अभी तक किसी ने इसका ले आउट बनाया है यूटूब की स्ट्रीम है फर्स्ट टाइम है पहली बार आप देख रहे हैं इस आइसी का जो की ल हुआ हुआ है कि डाटा क्लॉक के लाइन इस आइसी में जा रही है यहां पर देखें यहां पर मैंने डाटा पर रखा तो यह इसके साथ में यह एक एनफ लगा हुआ है यहां पर मैंने रखा अब इसके बाद यहां पर देखें लेख देखें ग्राऊं पर बीप भीपनीं आ रही है आप देखा इसलोसटोर और जूम करके दिखाए थे कहा रहा हुआ है अब यहां पर ऊपर देखाए फ्ॉद्धण अपने नीचे से देख लेगा आब उपर देखें यह रेखें यह रेजिस्टर जीरोम्स यह जीरोम्स और इस पैड़ पर हार है जो की पैड है आपका D3 यह आपका A B C D यह देखें A B C D 1 आप स्वरी यह आपका है D1 जीरोम्स इसमें एक एनफ लगा हुआ है तो यह आ रहा है आपका इदर देखें जीरोम्स का रिस्टर और यह दो पैड़ जो यह आपके दिखा ही सर यह आ रहा है आपका यह जो लाइन आ रहा है आपकी वह आपका आ रहा है D3 और D2 पर यहां पर इसके दो टेस्ट पॉइंट यहां पर पड़िए यहां पर जो ट्रैक है यह ऊपन उचुकी है आपके सीट में आ जाएकि पड़े हैं आप देख सथे प्रें पंखड़े हुए पत्रे निकालते होगे तो कोई दिककर नहीं है तो यहां से आप सोचेंगे साथ यहां पर आगर यह प्रिंट उख रहे हैं टॉछ जाएगा भाई मेरे टस्पॉइंट है एक अक पर सीड़े ज तो आप तो चले जाओगे ना अगर सामने ब्लोग होगा तो समझ में आता है कि रुख जाओगे तो साइड में से घुम्टे हो जाओगे यह मानुए टेस्ट पॉइंट है एक टेस्ट पॉइंट तो इतना तो आपको समझ में आया तो दोस्तो फिलाल हमने अब इस पावर नहीं होगा यहां भर दखाएगे भेंके रिंगर इसकें जारा आए जी रिंगर इसके आपे निगर इसके जा रहा ह। दाने के लिए तो तो ऑधि के crafting यहाँ दिखाई है उपका अगरी-च्ए- सांट का मmachenका एब ससकू हो सकता है कि माइक और विसल्टूर सब सब्सक्राइब तो आगर यहां सब्सक्राइब पाद करें कंदिश के सब्सक्राइब यहां यहां कि दो गया एक श्राइवर गूरु और यहां पर अगर हम बात करेंगे जी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा यह देखो बीप आगे आप इसके साथ लगाऊंगा यह बीप इसलिए आ रहा है क्योंकि यह दो जानते हैं और यहां आप जानते हैं कोईल लगा हुए कोईल को ब्ला किया ग्याइभ तो मेंगनें टिक नोगी हैognum और जैसे वोल्टेज आता है तो मैगनेटिक फील बनाता है और कमपन होता है जिसके वजह से साउंड निकलता है तो जितना बड़ा होगा साउंड इतना अच्छा होगा बड़ा निकलेगा तो बेसिकली यहां से इधर भी बीप आएगा कि यह वाले पॉइंट है यह देखो और यह दोनों पॉइंट आपनेंगे क्यों कि वह लगी हुई है तो पहली बात तो इसका मतलब यह एक कंफॉर्म हो गया कि यह जो आईसी है यह रिंगर आईसी नहीं है अब बात करते हैं यह स्पीकर तो यह स्पीकर के कॉंपटेंट यह भी कोईल नहीं है दोस्तों यह भी आप एक वीडिया रजिस्टर लगे हुए है और यह काला कैपिसेटर बोलते हैं काला कैपिसेटर नहीं होता है आप कसम से पर ठीक है अपने अपनी नौलेज है कोई बात नहीं है यूटूब खुला है लाको भीयो आ रहे है लोगों काला कैपिसेटर नहीं है मेरे भाई यह वीडियार रेजिस्टर लगा हुआ है काला कैपिसेटर वो आपको एक चीज़ गुलना चाहेंगे बाई गलत जानकारी मत परोसो अच्छा ठीक है अच्छो यह यह यहां पर लगा हुआ है आप रिसीवर का पॉइंट आप देख प यह देखें यह दो पॉइंट तो यहां पर दिखाएंगे तो एक पॉइंट मैंने यहां रखा यह रिसीवर का पॉइंट है और एक यहां रखूंगा अब दिख रहा है आपको अब दिख रहा है आपको अब यहां से प्रेबल को इसके बगल में भीप देगा कर यहां यहां पर हो दोलगा जाएं गएंट करेंज सब्सक्राइब को कुछ पटूर सब्सक्राइब कार है और यहां पर अभी फिलाल हम इतना बी चेक किया है कि इस आइसी के इंदर रेसीवर और तो अब यह इसा बता चलेगा तो हम सारी आइसी लगा देंगे और यह इसी नहीं लगाएंगे हमारा क्या नहीं चल दा है हमारा रिंगर चल दा इसका मतलब यह कि यह माइक और हम रिंगर को हम हैड़फोन लगा के भी सुनिगे अगर हैड़फोन में भी आपद्फोन में आज आइसी मान सकते हम इसको मैं मुझे नहीं पता वहाई मैंने बूला मैं परस्ट टाइम हिस्ट इसमें आपके ड्राइग्राम की कमी पूरी हो जाएगी तो देखिए एक बार फिर से स्प्लेंग कर देता हूं सारी चीजे हैं तो प्रिम क्या पताया कि इसमें कौं संपाइक लगा डिजिटल डाटा और उडीडीडी की लाई में आपको बताई इम्यम्सी की जारी क्यों आहिए यह यह बता देता हो फॉर यह निखा जाए अब देखे सब लोग यहां पर L5 धूरेंगे तो देखो L5 यह मिल गया आपको यहां पर यहां पर यहां पर अब L5 यह देखो एक दो ती चार पांच शह साथ आठ नौह दस यह पूरे यकीन है कि यहां से बीड दे रहा है और यहां से 6 एक दो तीन चार पांच चैनल तो यह भी पता चल गया दोस्तों एक और चीज में आपको जुगार बताना चाहता हूं कि अगर आपको लग रहा है कि यहां पर अगर आपको ऐसा लगता है कि तो यह प्रॉब्लम किसका है तो आपके जो यह डाटा पॉइंट है और यह आपका जो क्लॉक का पॉइंट है आप इसको भारी भार सा सॉर्ट कर दिजिए बीना माइक उतारे अगर यह सट्किट ओन हो जाता है तो इसका मतलब य के फोन निए हो रहा है तो इसके पह्तिव जो किए और अगर उसके बाद अगर यह तब भी बिभी आव नहीं रहता है ओफ रहता है अन नहीं रहता है तो इसके बाद आप दाले दालेगा फिए और और इसको आपने देखा होगा बहुत सारे यूटूबर ने भी अपने पर बताया और पैटिकली करके बताया है तो चलिए इसमें सबसे पहले नियुक्तर है पावर लगाते हैं पावर लगाने के वद बना देगा क्योंकि ये मेंटी निगली हुए है और तो मैं इसको लगाओंका और यहां इसी बार में लगाओंगा पर में यहाँ पर आपको क्लॉक और डिजीटल की बताऊंगा वोल्टेज भी बताऊंगा तो देखे दोस्तों हमारे पास हमने जो तीन वाइसी वह रिबॉल करके रख ली क्योंकि यह टाइम हम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं वीडियो भी मतलब में लंबा बनता है यह हमारी सब सबसे पहले है कि में में सी लगाऊंगा नीचे दिखाए है और जब आइसी को लगाना हो तो उपर झाल झाल तो यह लगा दिया इसका कवर लगा दिया कि ओन करेंगे कि कवर लगाने के यह देखिए तो सेट हमारा ओन हो चुका है और बूटिंग अप ले रहा है यहां पर तो हमने अपना सेट अन कर लिया है कि अपने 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 इसमें कि वह लगा हुआ कि अवाज अवाज राइधी एवास नहीं नहीं अवाज लगा तो यह गजब खुलता है मैं पहली बार देखा यह मोबैल तुम ने भी देखा शाइब अब तब जी ओ देख्ते थे वो अब देख तक वह जियो देखते थे चली बताओ बुटप हो गया नहीं नहीं और यो आइसी जिसमें साउंड निकलता है रिंगर जिसके आवाज पुन आहीं तो अगर मैं अभी रिकॉर्डिंग करूंगा तो मेरा माइक काम नहीं करेगा तो कर कि दोस्तों अब हम इसमें माइक के वोल्टेज आपको दिखाते हैं और यहां पर कंप्लीटली रूप से देखो जियो फोन इस स्टार्टिंग जैसे आप देख रहे हैं यह पर कंप्लीट और दोस्तों यह फोन बहुत डीले फोन है बहुत लेटीज चालू होते हैं यह वी समझाए कि माइक पर वोल्टेज 1.8 आना चाहिए जो वी सी सी के है और एक बार डाटा की फ्रिक्रेंसी आपको दिखाता हूं यहां पर दान दो यहां दिखाईए ठीक है देगे तो यहां पर दान देना यह देखे माइक उत्रा हुआ है अभी अभी और वह आईसी भी उत्री हुई है तो पहली बात तो यह हमें फ्रिक्रेंसी नहीं मिल पाएगी क्यों यहां पर फ्रिक्रेंसी तभी मिलेगी कि जब हम वह आईसी लगा देंगे क्योंकि इस पर क्लॉक और डाटर की जो फ्रिक्रेंसी है वह हमको इस आईसी से मिल रही है दोस्तों यहां पर यह इस है तो आईसी को भी लगा देता हूं बिना देर कियो हुए देखिए और इस आईसी का कोई बैपास नहीं है कोई जंपर नहीं है इसको आपको लगानी पड़ेगा और यह इसी टूड़ गई या फिर गुंद गई तो आपको दूसरे सेक्ट से निकालेगा लगाना पड़ेगा अब दोस्तों आप बोलोगे कि जियो मोगय में डी ये सो क्या काम करा इसकी भी जानकारी मिलेगी आपको देखते रहीं आप डी ये सो का क्या काम जी ओ मोगयल में अब सब्सक्राइब करेंगे तो इस ने डांस कर लिया पूरी तरीके से तो देखो यह इसी भी लग गई है अब माइक लगा देने के बाद में कम्प्लीटली रुख से फिरम को ग्लॉक को डाटा की लाइन मिल सकती है तो माइक भी लगा देते हैं साथ में करें है तो पहले मैं आपको क्लॉक बिना माइक के दिखाता हूं लगा के आप समसरे बिना माइक कि तो हमें सारी चीज़ पता हो जाएगी एटू जाएगी कि दिखाए यहां पर साइसर देखिए ऊपर की रिडिंग देखिए यह देखिए डिस्प्ले ठीक है अब यहां पर आगर आपको पता होना चाहिए नहीं पता है तो बता हूंगा कि डाटा की लाइन तो आउप्ट है ठीक है तो वो कॉल लगाने के बाद दिया तो आउप्ट पर बिलेगी पर क्लॉक की लाइन चेकरेंगे मिलेगी की नहीं मिलेगी अब बच्चे लेखेंगे डियस ओ कि तो यहां पर देखिए कि अगर कि अगर कर देखिए कर देखिए तो अभी यहां पर क्लॉक की लाइन क्लॉपर तरीके से देखेंगे तो हमें क्लॉक की लाइन नहीं मिल लएए आप देख सकते हैं क्लॉक की लाइन इस तरह से नहीं होती है तो यहां पर आप देखिए जो फ्रिक्रेंसी बन रही है वो अभी क्लॉक की लाइन नहीं मिल गई है यहाँ पर तो यहाँ पर देखेंगे नाई डाटा की लाइन है तो माइक लगाएंगे कि यहाँ देखाए यह फॉन कम्प्लीट लूप से ओन है यह देखें तो अब हम माइक लगाते हैं और माइक लगाके क्लॉग और डाटा की लाइन को चेक करते हैं तो अब हम माइक लगा देते हैं दूस्तो तो इसमें माइक लगा के माइक क्लॉग और डाटा की लाइन को हम चेक कर लेते हैं तो जली से माइक लगा देता हूं हुआ है तीग है अब देखे दोस्तों में जिया चेक करूंगा यहां पर देखाए यहां पर देखाए अब देखाए आप देखा लॉबाइल देखा यह फिलाइन अपर देखाए और यह विडिडिडी कि लाइए नीचे देखिए त्यक्ति अब अब ऐसा कितने टाइम बात करते थे ऐसा है किप्रेट बनाते थे थे रहाना उलाज़ता अब दोस्तों तो अब हम तो माइक को और प्रॉपरली तरीके से क्योंकि customer से प्वोन है तो हम अब अब आधने फर्स टाइम हाद में लिया मैं इतना आपको इस्प्लेण किया है आयोग की मेरा आपको समझ में आया होगा और पूरी तरीके साथ कंसर्ट क्लियर हो गया होगा हर तरह का फॉल्ट आपको पता चला होगा कि कौन सी लाइन क्या है और इसी तरह का ज्ञान इसा चलिकूं आपको देने का वादा करता है क्लास में हिंदोस्तान में सबसे ज़्यादा और फार साथ कट है मतुक्रालों फूलर की है मत फी यूएफ यू इम यूए एंपी मिलेगा पाइव स्लभ सभी एंड़ ंं लग अम्लै क्झें व्यू तोम मिलेगा 593 समकशं का डबल टेकर बोट भी मिलेगा उलबोट फ्री मिलेसिंग अलबोट फ्री दुनिया के हम पहले कैसे इंस्टूट है कि जो ट्रेसिंग के लिए आपको डेट बोर्ड बुलवाते हैं आप से बोल बोल के फोन करके तो देखेंगे अभी तक मुझे नहीं पता है कि इसमें रिकॉर्डिंग है कि नहीं होगी तो हम कैमरा ओन कर लेंगे ठीक है तो मुझे बिलकुल नहीं बता है दोस्तों कि मैंने नहीं चलाया है रेकॉर्डिंग क्यों रेकॉर्डिंग होती है क्यों रेकॉर्डिंग होती है कैमरा ओन कर लेते हैं क्योंकि मैंने से पहले नहीं देखा रेकॉर्डिंग नहीं है चलो कोई नहीं है कैमरा ओन करते ह यहां के नहीं दोगा जोजारे नहीं दोगा देते हैं, आज कल टाचारेक में आ गया है, जी ओ को भी देना चाहिए, यह वोईस असिस्टेंस इस आफाना ने चाहिए, बड़ उसके लिए इन्टरनेट चाहिए नबसके लिए, वाइफाइक करो यह करो कौन करें का स्थारी का माइक, ओके, माइक दिया हुआ है, यह कहा है कुछ टाइम कर बहुत स्लो जाते हैं साइट, है, चलना, वो दिन बाद फारमेट महुते हैं, हाँ, हाँ, आट रिसे, ले तु नीचे ही चल, खुछ, मैनी तो पचास अजार देकर रखे हुए है, अच्छा, यह वो वाला नहीं है, जो हम से उच रहते हैं, तो अब हमको कैमरा उपन कर लेंगे, जियो से नहीं कैमरे का कहा है, यह है, और अब हम यह, कैमरा, मानी मर जाएगी केमरे में पुछ लिए, पीसे हाथ रखा यह राटा ला, लहीं लगा तो है क्यामरा, खुलने में ही पचास अजार टाइम लग गया है, एक बंद कर लिए वीडियो, खेलो दोस्तो, माइक भी लग गया है, फोन भी ओन है, अब हम यहाँ पर हमने वोल्टेज भी दिखाया है 1.8, अब यहाँ पर हम देखाएंगे, जान दीजेगा, यह में लगा के रखा हुआ है, यहाँ पर मैं क्लॉक की लाइन पर टच करूँगा, यह देखो, यह मुझे एक क्लॉक के पल्स मिल रहा है, यह देखे, यह देखे, यह देखे, यह देख सकते हैं, क्लॉक के पल्स मिल रहा है, ठीक है, मैं टेकल करूँगा, यह देखे, यह देखे, यह देखे, अब डाटा की लाइन देखोंगा, तो देखे, यह दाटा की लाइन है, देखे, यह दाटा की लाइन है, यह दाटा की लाइन है, यह देखे, यह दाटा की लाइन है, उपर देखा यह, देखे, यह दाटा की लाइन है, यह भागता हुआ दाटा देखे, तो तो व्त कण dazu दिखा दिया और क्या दिखा देए आपको is कि क्या दिखा दें आपको कि सारी चीज दिखा दिए आपको कि देखे डाटा पर 1.7 वोल्टेज देखे रहे हैं यह देखिए वोल्टेज यह रखी कार्ड चीक है तो कि यह इतना लंबा बीटो बनाते हैं इसे डिली को वाले यार पांच बिट करें तो आपका भी फ़र्ज बनता है कि हमें थोरा सपोर्ट करें अब ध्यान दीजेगा एपार फिर से रिवाइस करनेता हूं कि तोटली यहां पर मैंने बताया कि अगर आपको फोल्ट जियों में अगर आपको फोल्ट जियो फोन में एक जियो फोन में वह भी 320B मैं अगर आपको फोन फोल्ट यह मिलता हैं गों लोग तो सबसे पहले आप इसकी इस लाइंग को जंपर मादेना यहां पर दिखाए इस अगर यहां यहां आप दिखाए दे रहे यहां डाटा क्लॉक को जं जंपर मार देना आप यहां पर भी जंपर मार सकते हैं यह दिखे इसके जो टेस्ट पॉइंट है कि एक सीप्यू के पास कि अगरे कि अगर कि अगर आपका फोन अगर आपका फोन यह जंपर मानने के वज़ए बाद ओन हो गया तो समझ लेना यह जंपर मारने के बाद नहीं होता है और इसके बाद भी ओन नहीं होता है तब आप काम करना यह डब्लू टी आप यह नैक्रोथ का इसी डब्लू टी आप जो दोस्तों कैसा लागा वीडियो बताया जुरूर पस्ट टाइम यूट्योव इस्ट्री जिसमें मैंने आपको मुर्व माइक आइसे बता के आऊ-शुरू यह गश्ट्री हम साउट इसले बहुत भ mostrar ते क्योंकि साउट हरे को कंट्रोल करता है वे फिर्सीवाट की जा रहा और है हैट फोन नीच हैट फोन नी चेक किया अभी हेट फोन यहां पर पीएम को यहां पर आपको एलोब्रेट किया पूरी तरीके से इसका डाटा सीड वाटसब में डाली और वाटसब नीचे कमेंड पर जहां मैंने यहां पर डीएसो से इसका डाटा क्लॉक की लाइन बताई वोल्टेज मीजरमेन बताया हर एक चीज बताई एक चालू फोन से इंटा आपको बताया यह निकाल कर बताई आपको मैज निकाल के बताया यहां पर जкой और शीतल राटसित अपू簡單 आपको फिर से बता रहा हूं यह आपको चाहिए तो यह आपको यहाँ पर मिलेगी नीचे कमेंड वाट्चाप पर डिस्क्रिप्सेंदे वाट्चाप लिंक है उसको एड़ करो ग्रुप को जैंड करो फ्री में हमारे से डाटा लो और हमारे ग्रुप से जुरी रहा हूं इन अपिंट के ऐठ सो कैसा लगा जूचिंद्स गेंजे अपक्ष्या यूटूब में नहीं बढ़ा हूं कालन Um क्या नामे आपका हूए ? 65 अभी पहा करने वाले है ? किसा Cpu निकालने वाले हूँ कौन तरह न है ? न हाध camera याधcha वाईवन न हैसा तो अभी अपिस का CPU निकालने वाले है ? इसने नपर हाने तरहिकर ङड़ी डसे